Friends, welcome back to your channel. तो अगर आप MNS 2022 की Preparation कर रहे हैं तो ये है आपके लिए परफेक्ट चैनल और हम सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी करते हैं। और आज हम लेके आए हैं Module 4 Biology का, जिसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं Reproduction in Flowering Plants. हम यूनिक तरीके से पढ़ाने की आपको कोशिश करते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करते हैं जो कि एमएनएस में आ सकते हैं। तो अपनी Preparation स्टार्ट कर दी है। इसके पहले के वीडियोस आपको देखने हैं बायोलॉजी के Module 1 से लेके Module 4 तक, ऊपर लिंक आ रहा है डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके देख सकते हैं। साथ ही साथ आप जीके रीजनिंग के भी Preparation हम कराते हैं, उसकी वीडियोस भी हमारे चैनल पे अवेलेबल है। तो आइए चलते हैं सीधे आज की वीडियो की तरफ और देखते हैं क्या है एमएनएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करेंगे टेक्निकल सेशन, मतलब इसमें हम पहले आपका कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे और कॉन्सेप्ट डिस्कस करने के बाद उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे। इससे दो फायदा होगा, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करने में आसानी भी होगी। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा फ्लावर पे। आपको पता है फ्लावर में वेरियस पार्ट्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है ये प्लांट का। ठीक है, अब इसके हम कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स के बारे में बात करते हैं। पहली पार्ट बात कर लेते हैं कार्पल की। ठीक, तो ये सब कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, लेकिन रिवाइज करना जरूरी है। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है कार्पल। इसमें क्या क्या पोर्शन होता है? इसमें होता है ये स्टिग्मा होता है, ठीक है, ये पोर्शन आपका स्टाइल होता है, ठीक है, और ये पोर्शन जो अंदर आपका मूव कर रहा है ये वाला पोर्शन, ये होता है पॉलन ट्यूब। ठीक है, ये पोर्शन जो है आपका ये होता है ओव्यूल, और ये पोर्शन जो होता है ये होता है आपका ओवरी। ठीक है, तो stigma, style, pollen tube, ovary और ओव्यूल मिलके बनाता है कार्पल। पिस्टल भी कहते हैं इसे। ठीक है, फिर आपका आता है male reproductive part. Male reproductive part होता है स्टेमन। ठीक है, तो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में क्या क्या हो गया? स्टिग्मा हो गया। स्टिग्मा के ऊपर आके पॉलन ग्रेन्स लैंड करते हैं। क्या लैंड करते हैं? पॉलन ग्रेन्स। ठीक है, तो पॉलन ग्रेन्स लैंड करने से पॉलिनेशन होता है, वो पॉलन ग्रेन मूव करके ओवरी में जाते हैं। ठीक है, और ओवरी के अंदर फीमेल गैमीट से फ्यूज करके क्या बनता है? जाइगोट। क्या बनेगा? जाइगोट। तो जाइगोट तब बनेगा जब पॉलन ग्रेन्स पहुंचेंगे। तो पॉलन ग्रेन कहां से पहुंचेंगे? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट से। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट आपका क्या है? स्टेमन है। स्टेमन में होता है एंथर और फिलामेंट। एंथर क्या है? ये होता है एंथर और ये है उसका फिलामेंट। ठीक है, यहां से पॉलन ग्रेन निकले। इस प्लांट में दोनों ही एंथर मतलब एंथर फिलामेंट मतलब स्टेमन भी है और कार्पल भी, दोनों में दोनों ही चीजें यहां पड़ी, तो ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है। ओके, अब क्या है कि यहां से जब पॉलन ग्रेन इस पे आता है तो पॉलन ग्रेन इस पे पहुंच के यहां से मूव करता हुआ, ये मूव करता हुआ अंदर, यहां से अंदर जाके फीमेल गैमीट से फ्यूज कर जाता है। फ्यूज करने के बाद बनता है जाइगोट और जाइगोट से डेवलप होता है एम्ब्रियो। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट चीज क्या हो गई, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हो गया stigma, style, pollen tube, ovary और ओव्यूल, ठीक है। और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में हो गया स्टेमन जिसको कहते हैं, हो गया एंथर और फिलामेंट, ठीक है। अब पॉलन ग्रेन फ्यूज किया, बना क्या जाइगोट, जाइगोट से बना एम्ब्रियो, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जो ओवरी होती है, ये ओवरी किसमें डेवलप होती है, देखिए क्वेश्चन बनता है, ओवरी डेवलप होती है फ्रूट में, किसमें डेवलप होती है, फ्रूट में। और ओव्यूल किसमें डेवलप होता है, सीड में। और सीड में क्या होता है, सीड में होता है एम्ब्रियो, ठीक है। तो ओवरी डेवलप हो रही फ्रूट में और ओव्यूल डेवलप हो रहा है सीड में, ठीक है। ऐसे प्लांट जिसमें स्टेमन और पिस्टल, मतलब स्टेमन और कार्पल दोनों प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है, एक साथ, जैसे यहां पे प्रेजेंट है, ऐसे प्लांट को हम कहते हैं बाइसेक्सुअल, ठीक है, मतलब दोनों ही चीजें इसमें पड़ी हुई है। इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे एग्जाम्पल भी याद कर लीजिए, क्वेश्चन आ सकता है, रोज है, ठीक है, और कौन सा है, मस्टर्ड फ्लावर, ठीक है, मस्टर्ड फ्लावर। अभी हम इसके एमसीक्यू भी सॉल्व कराएंगे, ठीक है। और ऐसा प्लांट जिसमें, ऐसा फ्लावर जिसमें या तो स्टेमन प्रेजेंट है और या तो कार्पल प्रेजेंट है, मतलब एक ही चीज प्रेजेंट है, दोनों ही चीज नहीं प्रेजेंट है, तो इस प्लांट को कहेंगे यूनिसेक्सुअल। क्या कहेंगे, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। तो आइदर स्टेमन और आइदर पिस्टल इज प्रेजेंट, ठीक है। तो इसका एग्जांपल अगर आ जाए पूछने के लिए यूनिसेक्सुअल का, तो उसका एग्जांपल है पपाया, ठीक है, ये सब याद कर लीजिए, और वाटर मेलन, ठीक है। तो यूनिसेक्सुअल मतलब या तो स्टेमन प्रेजेंट है फ्लावर में या तो कार्पल प्रेजेंट है, जैसे पपाया वाटरमेलन दोनों प्रेजेंट है, कहते हैं बाइसेक्सुअल, जैसे रोज और मस्टर्ड फ्लावर। तो हमने किसकी बात कर ली, रिप्रोडक्टिव पार्ट्स की। तो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन तो फ्लावर ही है, अब उसमें मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया कार्पल और पिस्टल भी कहते हैं, और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया स्टेमन। स्टेमन में हो गया एंथर और फिलामेंट, और कार्पल में हो गया stigma, style, pollen tube. Ovary develop होता है फ्रूट में, ओव्यूल डेवलप होता है सीड में। अब दूसरी बात होती है जो कि रिप्रोडक्टिव में इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करते लेकिन जरूरी है, वो है पहला पेटल। पेटल को हम और क्या कहते हैं, पेटल को हम कोरोला भी कहते हैं, ठीक है, कोरोला भी कहते हैं। और ये ब्राइटली कलर्ड होते हैं, और एक कलर क्यों होता है, जैसे पॉलिनेशन हो सके, ठीक है। दूसरा होता है सेपल, ठीक है, और सेपल को हम कैलिक्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कैलिक्स भी कहते हैं, ये सपोर्ट करता है, ठीक है। ये पोर्शन होता है आपका रिसेप्टेकल। क्या होता है, रिसेप्टेकल। अब कंप्लीट फ्लावर क्या होता है, अब यह बात भी समझ लीजिए, कंप्लीट फ्लावर ये है जिसमें चारों चीजें प्रेजेंट है। क्या क्या प्रेजेंट है, कैलिक्स भी प्रेजेंट है, कोरोला भी प्रेजेंट है, स्टेमन भी प्रेजेंट है, पिस्टल भी प्रेजेंट है, ये कंप्लीट फ्लावर है, ठीक है। अगर कोई भी चीज मिसिंग है तो इनकम्प्लीट फ्लावर कहलाता है, ठीक है। अब एक चीज और ध्यान रखिए कि कैलिक्स और कोरोला, ठीक है, कैलिक्स और कोरोला मिलके आपको पेरियांथ भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कैलिक्स और कोरोला को, देखिए ये सब क्वेश्चंस बनते हैं इसलिए मैं अलग से बता रहा हूं। कैलिक्स प्लस कोरोला को हम मिक्स करके इसको पेरियांथ भी कहते हैं, क्या कहते हैं? पेरियांथ, ठीक है, नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है। और जब कैलिक्स और कोरोला में किसी किसी फ्लावर में क्या क्लासिफिकेशन नहीं कर पाते कि दोनों अलग अलग हैं कि सेम है, मतलब मिक्सिंग कितनी रहती है, कैलिक्स कोरोला एक ही जैसा दिख रहा होता है, तो उस कंडीशन में हम कैलिक्स और कोरोला को मिलके हम कहते हैं टेपल्स, ठीक है, क्या कहते हैं? टेपल्स, ठीक है। तो सेपल तो होता है कैलिक्स, ठीक है, और पेटल्स तो आपको पता है ये कोरोला होता है, लेकिन जहां पे पेटल और सेपल की मिक्सिंग ऐसी हो गई हो कि वो सेपरेट आउट नहीं हो पा रहे हैं कि पेटल क्या है सेपल क्या है, तो वहां उसे कहते हैं टेपल्स। और वरना अगर अलग अलग डिस्टिंग्विश है कैलिक्स और कोरोला तो वहां कहते हैं पेरियांथ, ठीक है। और फिर होता है आपका ये जो एंड्रोशियम एक टर्म होता है, एंड्रोशियम मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कहते हैं, जिसमें वन और मोर स्टेमन हो सकता है जो मैंने बताया, और गायनेशियम क्या होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है जिसमें वन और मोर कार्पल होता है। तो इतना कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए पेटल क्या है, सेपल क्या है, कैलिक्स कोरोला किसे कहते हैं, स्टेमन क्या है, स्टेमन के एंथर फिलामेंट पार्ट्स क्या है, कार्पल क्या है, पिस्टिल क्या है, स्टिग्मा, स्टाइल, पॉलन ट्यूब का रोल क्या है, ओवरी का फ्रूट में, ओव्यूल का सीड में, रिसेप्टिकल और पेट सेपल्स और आपका पेरियांथ और टेपल्स। इतना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। जब इतना कॉन्सेप्ट क्लियर होता है सीधे चलते हैं इसके एमसीक्यूज की तरफ, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, अब आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आता है what is the reproductive unit in angiosperms. तो एंजियोस्पर्म्स क्या होते हैं? एंजियोस्पर्म्स एक्चुअली होते हैं Flowering Plants, ठीक है। एंजियोस्पर्म्स को Flowering प्लांट कहते हैं, ठीक है। तो उसका रिप्रोडक्टिव यूनिट क्या होता है? स्टॉक होता है, पेटिसल होता है, कि लीफ होता है, कि फ्लावर होता है? तो रिप्रोडक्टिव यूनिट तो फ्लावर होता है, क्योंकि इसमें ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं दोनों मेल और फीमेल, एंड्रोशियम और गाइनोशियम। तो रिप्रोडक्टिव यूनिट इन एंजियोस्पर्म क्या हो गया? फ्लावर हो गया, स्टॉक और पेडिसल नहीं होता, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा क्वेश्चन है ये, what are the four whorls. Four whorls मतलब क्या हो गया? कैलिक्स, कोरोला, स्टेमन एंड आपका female reproductive organ gynoecium of the flower arranged on. तो कह रहा है फोर वर्ल्स किस पे अरेंज होते हैं? तो अगर आप फिगर देखिए तो फिगर में ये किस पे अरेंज हैं? चारों इस पोर्शन पे अरेंज्ड है। इस पोर्शन को क्या कहते हैं? इस पोर्शन को कहते हैं रिसेप्टिकल, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन में है, ऑप्शन में तो नहीं है, ओवरीज लिखा हुआ है, स्टेम लिखा हुआ है, पेटल लिखा हुआ है, थैलेमस लिखा हुआ है। तो रिसेप्टिकल को हम थैलेमस भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? रिसेप्टिकल को थैलेमस भी कहते हैं। तो रिसेप्टिकल पे पूरा लोड रहता है फ्लावर फोर चारों वर्ल्ड्स का, और रिसेप्टिकल को हम थैलेमस भी कहते हैं। तो सही आंसर क्या हो गया इसका? थैलेमस। ओके, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। आप बताइएगा वाई आर पेटल्स। देखिए एमएनएस में ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड और uh, थोड़ा सा कंसेप्चुअल टाइप के। Why are petals unique in shape, order और कलर? मतलब जो पेटल्स होते हैं ये शेप में और खुशबू में, ऑर्डर में और कलर में यूनिक क्यों होते हैं? इससे क्या फायदा होता है? अट्रैक्शन होता है, पॉलिनेशन होता है, सर्वाइवल में इफेक्ट करते हैं कि प्रोटेक्शन में?
ठीक है, तो इसका मेजर रोल क्या है? पॉलिनेशन में, क्योंकि पॉलिनेशन तभी होगा जब अट्रैक्शन होगा। कलर्ड फ्लावर्स हैं तो बीज हैं, दूसरे एनिमल्स हैं, तो फ्लावर तरफ अट्रैक्ट होके एक प्लांट से दूसरे प्लांट में, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर से एंथर्स, पॉलन ग्रेन्स का ट्रांसफर करेंगे, तो इसलिए उसका यूनिकनेस रहती है। तो पॉलिनेशन में हेल्प करता है पेटल्स का शेप, ऑर्डर और कलर। पेटल्स को हम और क्या कहते हैं? कोरोला भी कहते हैं। ठीक है, अब देखिए what is the collection of sepals known as. ठीक है, सेपल्स के कलेक्शन को हम क्या कहते हैं? कैलिक्स कहते हैं, कोरोला कहते हैं, पेटल्स कहते हैं कि स्टाइल कहते हैं? तो आपको पता है, अभी मैंने डिस्कस भी किया, इसका सही आंसर क्या होगा? कैलिक्स। ठीक है, और कोरोला तो पेटल्स के लिए होता है, और स्टाइल तो आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का पार्ट है, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी। तो कैलिक्स क्या है? कलेक्शन ऑफ सेपल्स है। क्लियर हो रहा है? आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब बताइए आप, anthers and filaments form the, तो एंथर और फिलामेंट तो आपका मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया, तो क्या बनाते हैं? गाइनेशियम बनाते हैं, कैलिक्स बनाते हैं, एंड्रोशियम बनाते हैं, या कोरोला बनाते हैं? तो आपको पता है एंथर्स और फिलामेंट तो पॉलन ग्रेन निकालेंगे, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को तो हम एंड्रोशियम कहते हैं। तो ये androecium is the right answer. Gynoecium female reproductive part, calyx is the sepal and corolla is the petal. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What you mean by self pollination? ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है देखिए एमएनएस में। ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब क्या होता है? Pollens of a flower falling on another flower, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे जा रहा है। कि pollens of a flower falling on the stigma of the same flower, कि मतलब एक ही फ्लावर में ही स्टिग्मा से स्टिग्मा मूवमेंट हो रहा है। Pollens of the flower falling of the stigma of another flower, एक फ्लावर से दूसरे स्टिग्मा पे जा रहा है। कि pollens of a flower falling on any of the flower. तो देखिए सेल्फ पॉलिनेशन मतलब खुद ही पॉलिनेशन हो गया। तो ये होता किसमें है? बाइसेक्सुअल फ्लावर्स में। बाइसेक्सुअल का मैंने आपको एग्जांपल बताया था, आपको याद होना चाहिए। तो उसमें क्या होता है, क्योंकि एंथर्स और आपका ओवरी वाला पोर्शन एक ही होता है, तो यहीं से डायरेक्ट पॉलन जो है ट्रांसफर हो जाता है। तो pollens of a flower falling on the stigma of the same flower, bisexual flowers होता है, तो वहीं पे होता है आपका सेल्फ पॉलिनेशन। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, खुद ही पॉलिनेशन करने में सक्षम है, पर्याप्त है एक फ्लावर। ठीक है, ओके। तो next question is, next question से पहले हम फिर कॉन्सेप्ट देखते हैं। ठीक है, तो हम जान गए calyx, corolla, sepals, petals, tepals, perianth, ये सब हमने बता डिस्कस कर लिया, तो छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं। अब बात आती है एंथर्स और फिलामेंट्स की। तो एंथर ही तो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। ठीक है, तो अगर हम एंथर्स का ट्रांसफर सेक्शन देखें, ये क्या है, टीएस है एंथर का। तो एंथर में क्या होता है, अब ये सब क्वेश्चंस बनते हैं कि इसमें आउटर लेयर होती है, उसको कहते हैं एपिडर्मिस। ठीक है, क्या होती है? एपिडर्मिस, जो उसका ट्रांसफर सेक्शन देखेंगे। ठीक है, उसके बाद क्या होता है कि उसकी जो सेकंड लेयर होती है वो कहती है आपकी एंडोथीशियम होती है। क्या होती है? एंडोथीशियम। फिर आपकी आती है कि मिडल लेयर, जो एंडोथीशियम के बाद वाला पोर्शन होता है, ये वाला पोर्शन होता है, उसको कहते हैं मिडल लेयर। ओके, और उसके बाद जो फाइनल लेयर आती है वो होती है आपकी टेपिटम।
ठीक है, ये होती है टेपेटम। तो चार लेयर का एंथर्स हो गया, एपिडर्मिस, एंडोथीशियम और मिडल लेयर, आउटर तीन लेयर्स हो गई, और अंदर वाली लेयर जो माइक्रोस्पोरेंजिया को कवर करती है उसे कहते हैं टेपेटम। ये अंदर स्पोरोजेनस टिश्यूज है, इसी के अंदर पॉलन ग्रेन बन रहा है, माइक्रोस्पोरेंजिया। ये आपका कनेक्टिव टिश्यू वेस्कुलर बंडल यहाँ पे प्रेजेंट है। तो इतनी इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए जिससे आप आगे का क्वेश्चन सॉल्व कर सके। ठीक है, ठीक है, तो अब क्वेश्चन आ गया। अब वो डायग्राम आपको तो वहां मिलेगा नहीं, आपको तो क्वेश्चन पूछना है डायरेक्ट। क्वेश्चन आ गया, what does androecium produce? Androecium क्या प्रोड्यूस करता है? स्पोर्स, माइक्रोस्पोर्स, एग्स की ओव्यूल। तो एंड्रोशियम पता है आपको मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। तो जब भी मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा तो मेल वाली चीजें प्रोड्यूस करेगा, जो कि है माइक्रोस्पोर्स। ठीक है, माइक्रोस्पोर्स कहां प्रोड्यूस करता है? माइक्रोस्पोरेंजिया में, मैंने बताया था अभी, देखिए पीछे डायग्राम में लिखा है अभी। तो माइक्रोस्पोरेंजिया जो होता है उसके अंदर माइक्रोस्पोर्स बनते हैं, ये सैक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। ठीक है, सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं और पॉलन ग्रेन्स बन जाते हैं फिर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए अच्छा क्वेश्चन आया, अब आया एंथर्स के ऊपर। In Malvaceae family anthers are dithecous, trithecous, polythecous की मोनोथीकस। तो पहले थीकस का मतलब समझते हैं। ठीक है, तो जो एंथर होता है वो दो तरीके का हो सकता है, या तो सिंगल लोब्ड हो सकता है या बाई लोब्ड हो सकता है। ठीक है, तो बाई लोब्ड में क्या होगा, चार पॉलन सैक्स होंगे, और सिंगल लोब में क्या होगा, दो पोलन, पॉलन सैक्स होंगे। ठीक है, ये भी आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो एंथर विथ वन लोब क्या कहता है, जो एंथर होता है one lobed, one lobed anther जो होता है, एंथर समझ रहे हैं ना, और ये फिलामेंट है इसका। तो वन लोब्ड एंथर जो होता है वो आपका कहलाता है मोनोथीकस, मोनो, ठीक है, मोनोथीकस, और वन लोब्ड वाला है। ठीक है, और ये टू लोब्ड है। ठीक है, तो टू लोब्ड क्या कहलाएगा आपका, डाइथीकस। ठीक है, तो टू लोब्ड एंथर हो गया डाइथीकस, और वन लोब्ड एंथर क्या हो गया, मोनोथीकस। ठीक है, अब क्वेश्चन ये पूछा है मालवेसी में क्या होता है, तो मालवेसी फैमिली में मोनोथीकस होता है। मोनोथीकस मतलब क्या हुआ, सिंगल लोब्ड एंथर होता है जिसमें दो पॉलन सैक्स होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, मोनोथीकस। अब एक फैमिली और है मालवेसी और दूसरी है यू फोर बी ए सी, ये भी याद कर लीजिएगा, यू फॉर बी ए सी। तो हर तरीके का क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो मालवेसी और यू फोर बी ए सी ऐसी फैमिली है जहां पे एंथर्स क्या होते हैं, मोनोथीकस होते हैं, मतलब सिंगल लोब्ड होते हैं, दो पॉलन सैक्स होते हैं। नॉर्मली वैसे डाइथीकस एंथर्स होते हैं, बाई लोब्ड। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, कह रहा था two lobes of the anther are attached to together by किस टिश्यू से। ठीक है, तो दो लोब्स किस टिश्यू से अटैच होते हैं। तो पहले देखिए हम फर्स्ट डायग्राम में पहले फिर से जाते हैं। अब देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ आप देख रहे हैं ना ये एंथर है, अब ये बाई लोब दिख रहा है ना, एक लोब ये है, एक लोब ये है, तो ये कनेक्शन है। ठीक है, तो ये कनेक्शन किस चीज से, यही क्वेश्चन ये पूछ रहा है। सो द क्वेश्चन इज, आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है the two lobes of the anther are connected by by sterile which tissue, spongy tissue, parenchymatous, sclerenchymatous की पेडिसल।
ठीक है, तो उसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है दो लोब्स अटैच होते हैं पैरेन्काइमेटस टिश्यू से। ठीक है, तो फ्रंट में अटैच नहीं होते हैं, बैक बैक साइड में अटैच होते हैं और पैरेन्काइमेटस टिश्यू से ये अटैच होते हैं दो लोब्स। लेकिन अगर मोनोथीकस एंथर है तो, तो उसमें तो सिंगल लोब होता है, तो मोनोथीकस में तो पैरेन्काइमेटस टिश्यू प्रेजेंट ही नहीं होगा, और पैरेन्काइमेटस टिश्यू उसी में प्रेजेंट होगा जब बाई लोब्ड होगा, और मतलब क्या हो गया, डाइथीकस एंथर में ही आपका पैरेन्काइमेटस टिश्यू प्रेजेंट रहता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how do the pollen grains break open from the pollen sac. So आपको पता है कि बाई लोब्ड हो या सिंगल लोब्ड हो, होता उसके अंदर पॉलन सैक ही, उसके अंदर पॉलन ग्रेन पड़े हुए हैं, तो यहां से निकलना है इसे। ठीक है, तो मैंने ट्रांसफर सेक्शन आपको दिखाया था, ये देख लीजिए फिर से ट्रांसफर सेक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पॉलन सैक्स अंदर, इसके अंदर पॉलन ग्रेन्स पड़े हुए हैं, अब इनको निकलना है तो कहां से निकलेंगे? ठीक है, तो इसको कहीं से फटना पड़ेगा, ये भी पोर्शन होता है, इस पोर्शन को हम स्टोमियम कहते हैं। ठीक है, अब आ, ये बात हो रही है कि कहां से वो टूट के निकलेगा। ठीक है, तो अलोंग द कनेक्टिव टिश्यू होता है, लाइन ऑफ डेहिसेंस होता है कि ग्रूव्स होता है कि क्रैक होता है। तो how do the pollen grains break open from the pollen sac. तो सही आंसर इसका क्या है? सही आंसर है लाइन ऑफ डेहिसेंस। यहीं से डेहिसेंस होता है, इस फिनोमेना को भी डेहिसेंस कहते हैं। टूट के पॉलन सैक्स निकल जाएंगे, तो वहां से ब्रेक होगा और पॉलन ग्रेन्स यहां से बाहर निकल जाएंगे और उसके बाद लैंड करेंगे कहां पे? फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में, मतलब स्टिग्मा पे। ठीक है, तो this is the line of dehiscence. Next question, what are pollen sacs called? मैंने क्वेश्चन बता भी चुका हूं, क्योंकि मैं पढ़ा चुका हूं तो आपको क्लियर होगा। पॉलन सैक्स को क्या कहते हैं? फिर वही आंसर है कि पॉलन सैक कहते हैं, मतलब पॉलन सैक्स तो यहाँ नहीं होना चाहिए, माइक्रोस्पोर्स कहते हैं, माइक्रोस्पोरेंजिया कहते हैं कि ओव्यूल कहते हैं। सही आंसर क्या है? सही आंसर है माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजिया कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या ईच आंसर पता है आपको, दो लोब होते हैं। ठीक है, दो माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं, सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया किसमें पाया जाता है? एक क्वेश्चन ये आता है कि सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया किसमें पाया जाता है, इसका मतलब क्या हुआ? सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया का मतलब क्या हुआ? तो एंथर में क्या होता है कि दो लोब होते हैं, ठीक है, तो बाई लोब होते हैं और हर लोब में दो माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं। लेकिन एक ऐसा भी होता है फ्लावर जिसके अंदर लोब के अंदर सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है। तो ये क्वेश्चन अच्छा है। अगर पूछ लिया जाए कि ऐसा कौन सा फ्लावर जिसमें सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है लोब में, तो उसका एग्जाम्पल क्या है? उसका एग्जाम्पल है वॉल्फिया। ठीक है, वॉल्फिया जो फ्लावर है आपका, इसमें सिंगल माइक्रोस्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है। तो कई क्वेश्चन देखिए कवर हो रहे हैं, तो यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो रहा है, आपका एमसीक्यू भी सॉल्व हो रहा है और एक क्वेश्चन से कई क्वेश्चंस बन रहे हैं। ठीक है, तो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में आसानी होती है और एक क्वेश्चन से मैं कई क्वेश्चंस बना के आपको समझाने की कोशिश भी करता हूँ, बाकी मेहनत आपको करनी पड़ती है। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। What is the young anther made up of?
तो एंथर है, फास्टर डिवाइडिंग है, कौन सा दिमाग लगाइए, एंथर है, फास्टर डिवाइडिंग है, तो किस सेल का बना होना चाहिए? आपके दिमाग में खुद होना चाहिए, मेरिस्टेमेटिक होनी चाहिए, पैरेन्काइमा होना चाहिए, पोर सीड किसका बनाना चाहिए? तो आपको पता चाहिए मेरिस्टेमेटिक सेल नाम ही काफी है, फास्टर डिवाइडिंग सेल होते हैं, मेरिस्टेमेटिक यंग सेल्स बिल्कुल। तो मेरिस्टेमेटिक सेल का यंग एंथर बनाना था, क्योंकि वो डिवीजन करना है, उसको बनाना है तुरंत पॉलन ग्रेन, मेरिस्टेमेटिक सेल का बना रहता है, ठीक है। अब देखिए क्या क्वेश्चन, मैं बता चुका हूं इसका answer, region of the anther where the dehiscence occur. तो एंथर का कौन सा ऐसा रीजन होता है? ट्रांसवर्स सेक्शन मैंने दिखाया था ना अभी, तो मैंने पूछा था कि कौन सा ऐसा रीजन होता है जहां पे डेहिसेंस होता है, लाइन ऑफ डेहिसेंस होता है, लेकिन उस क्या कहते हैं उसे, कहते हैं एच कहते हैं, फिलामेंट कहते हैं, स्टोमियम कहते हैं, टेपेटम कहते हैं। तो टेपेटम तो आपको पता है, इनर मोस्ट लेयर मैंने अभी बताया भी था, वो ओरिजिन होता है स्टोमियम, मैंने बताया था ना स्टोमियम, स्टोमियम के पास से डेहिसेंस होता है। तो सही आंसर क्या होगा इसका? स्टोमियम से ब्रेकेज होता है, लाइन ऑफ डेहिसेंस स्टोमियम के पास होता है। अब देखिए क्वेश्चन ही बता चुका हूं, inner most layer of anther क्या होती है? तो चार लेयर वहां होती है, मैंने बताया था, एक बाहर की एपिडर्मिस थी, फिर क्या थी एंडोथीशियम थी, मिडल लेयर थी, इनर मोस्ट के जो माइक्रोस्पोरेंजिया कवर कर रही थी वो क्या थी, टेपेटम थी। तो सही आंसर क्या होगा इसका? टेपेटम, ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? टेपेटम। तो चार लेयर होती है, एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडल लेयर और टेपेटम। तो inner most layer is tapetum. अभी क्वेश्चन पूछ रहा how does the outer three layers help the young anthers. तो बाहर की तीन लेयर जो है, एंडोथर्म एंड एपिडर्मिस, एंडोथीशियम और मिडल लेयर, बाद में टेपेटम है। तो ये तीनों लेयर्स का क्या फंक्शन है बाहर का? ऑस्मोसिस में हेल्प करता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में, न्यूट्रिएंट्स, वाटर की प्रोटेक्शन में हेल्प करता है, ठीक है। तो मेजर रोल क्या है? तो मेजर रोल जो है इसका, देखिए रोल आपको क्लियर होना चाहिए, काम कुछ भी हो, रोल इन तीनों लेयर्स का प्रोटेक्शन है, बाहर से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है और प्रोटेक्शन के साथ साथ डेहिसेंस में भी ये हेल्प करता है। डेहिसेंस मतलब जब एंथर ब्रेक करके बाहर निकलेगा, मतलब पॉलन ग्रेन से आपके बाहर निकलेगा, dehiscence. Okay, question number 16। अब साइटोप्लाज्म पॉलन ग्रेन है, ठीक है, तो मेल गैमीट, मेल गैमीट के अंदर सेल है, तो सेल के अंदर क्या चीजें हैं? सेल के अंदर साइटोप्लाज्म है, तो साइटोप्लाज्म किस चीज में रिच होता है पॉलन ग्रेन्स का? स्टार्च में, प्रोटीन्स में, विटामिन्स में कि मिनरल्स में? अच्छा क्वेश्चन है, किस में रिच होता है? ठीक है, तो रिच होता है स्टार्च में। किसमें रिच होता है? स्टार्च में। स्टार्च के साथ साथ यहां पे इसमें अनसैचुरेटेड ऑयल भी होता है। क्या होता है? अनसैचुरेटेड ऑयल। तो cytoplasm of anther are rich in starch as well as unsaturated oil, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पे आता है कि अनसैचुरेटेड ऑयल का क्या रोल है, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। पॉलन ग्रेन्स में अनसैचुरेटेड ऑयल, इसका क्या रोल होता है? इसका जो रोल होता है वो प्रोटेक्ट करता है रेडिएशन डैमेज से, ठीक है, तो प्रोटेक्ट करता है रेडिएशन डैमेज से। आप कहोगे रेडिएशन डैमेज का मतलब क्या हुआ?
ठीक है, अब अल्ट्रा वायलेट रेज हैं, तमाम तरीके की रेडिएशन है। अब क्या है कि आपकी सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस पड़ा हुआ है, सेल के अंदर न्यूक्लियस, सेल के उसके अंदर क्या कहते हैं आपका डीएनए पड़ा हुआ है, ठीक है। अब डीएनए पे अगर रे पड़ेगी तो टूट सकती है, डीएनए में क्या हो जाएगा, म्यूटेशन हो जाएगा, म्यूटेशन हो जाएगा तो मामला पलट जाएगा और वो डैमेज हो जाएगा। तो उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है अनसैचुरेटेड ऑयल, एक लेयर बना लेता है जैसे कि रेडिएशन उसका म्यूटेशन ना हो सके और क्रोमोसोम में कोई दिक्कत, मतलब उसके जो आपका क्रोमोसोम में कोई प्रॉब्लम नहीं आए, कोई म्यूटेशन ना हो, तो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है अनसैचुरेटेड ऑयल। तो cytoplasm of the pollen grains are rich in starch and unsaturated oil जो प्रेजेंट होता है वो प्रोटेक्ट करता है किससे, रेडिएशन से। और रेडिएशन क्या करेगा, रेडिएशन म्यूटेशन कॉज कर देगा, म्यूटेशन जाएगा अंदर और तोड़ देगा डीएनए को, या उसे म्यूटेशन कर देगा, म्यूटेशन कर देगा, उसका नेचर चेंज हो जाएगा, नेचर चेंज हो जाएगा तो पॉलन ग्रेन का अस्तित्व नहीं रह पाएगा। तो अस्तित्व मेंटेन रखने के लिए म्यूटेशन नहीं होना चाहिए। इस रिलेटेड हम पूरा क्वेश्चंस कवर कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन आ रहा है, पहुंचते पहुंचते हम कहां पहुंच गए, पॉलन ग्रेन पहुंच गए, ठीक है। तो हम एंथर पहुंचे, एंथर से पॉलन ग्रेन। अब पॉलन ग्रेन जो होता है, ठीक है, यही जाके पॉलिनेशन करेगा। तो जो पॉलन ग्रेन खुद होता है उसकी वॉल किसकी बनी रहती है, wall of pollen grain is called as, उसको क्या कहते हैं, स्पोरोपॉलिन, स्पोरोडर्म, स्टोमियम की टेपेटम। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या है, इसका सही आंसर है स्पोरोडर्म, ठीक है। स्टोमियम मैं बता चुका हूं पहले, यहां से लाइन ऑफ रेजिस्टेंस होता है। टेपेटम जो है इनर मोस्ट लेयर होती है एंथर की, ठीक है। पॉलन ग्रेन की जो आउटर वॉल होती है, पॉलन पॉलन ग्रेन की जो वॉल होती है वो होती है स्पोरोडर्म होती है, ठीक है। इसमें भी दो लेयर होती है, पहली होती है एक्साइन जो कि आउटर वॉल होती है और दूसरी होती है इंटाइन जो कि होती है इसमें इनर वॉल। तो पॉलन ग्रेन किससे कवर्ड है, स्पोरोडर्म से, और उसमें आउटर लेयर एक्साइन है और इनर लेयर क्या है, इंटाइन, ठीक है। तो इससे रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, जो इंटाइन जो इनर लेयर है पॉलन ग्रेन की वॉल की, वो किस नेचर की होती है, स्टार्ची होती है, पेरेन्काइमेटस होती है, पेक्टोसेलुलोज होती है कि एपिडर्मल होती है, क्या होती है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है, पेक्टोसेलुलोसिक होता है, याद रख लीजिएगा इसे, पेक्टोसेलुलोसिक। तो हमने सारे इसके क्वेश्चंस कवर कर लिए ऑलमोस्ट, जितना डिटेल में जा सकता है, बाकी आपको पढ़ना तो पड़ता ही है। तो पेक्टोसेलुलोसिक होती है, ठीक है। अब एक्साइन जो आउटर आउटर जो लेयर होती है स्पोरोडर्म की, क्योंकि क्योंकि पॉलन ग्रेन है तो इसको क्या चाहिए, पॉलन ग्रेन तो निकल जाएगा ना जब जब जो है पॉलन सैक टूटेगा, और बाहर निकल के इसको लैंड करना है, ठीक है। किस पे लैंड करना है, आपके स्टिग्मा पे लैंड करना है। तो जब लैंड करना है तो इसकी अपनी आइडेंटिटी है ना, तो इसकी जो लेयर है बाहर वाली स्पोरोडर्म है, आउटर लेयर एक्साइन है, इनर लेयर इंटाइन है। इंटाइन तो बनी तो पेक्टोसेलुलोज, एक्साइन किसकी बनी होगी, एक्साइन बनी होती है स्पोरोपोलिन की, ठीक है, ये टर्म होता है। तो स्पोरोडर्म तो outer layer, sporoderm is a wall, outer layer is exine made up of sporopollenin and inner layer is intine made up of pectocellulose. Sporopollenin outer layer में क्या होता है, ये इनर्ट होता है, बिल्कुल इनर्ट मतलब किसी से रिएक्ट नहीं करेगा। इनर्ट होने से क्या फायदा होगा कि ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। अब पॉलन को अकेले ही बाहर टहलना है तो उसकी जब आउटर लेयर एक ऐसी चीज से बनी रहेगी स्पोरोपोलिन से, उसकी जो स्पोरोडर्म की आउटर लेयर जो एक्साइन है स्पोरोपोलिन से बनी रहेगी, तो इनर्ट रहेगी, तो बाहर की चीज से रिएक्ट नहीं करेगी, तो वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी। तो एक तरीके से स्पोरोपोलिन जो आउटर लेयर है स्पोरोडर्म की, वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है क्योंकि केमिकली वो इनर्ट होती है। और अंदर वाली लेयर इंटाइन होती है जो कि पेक्टोसेलुलोज बनी रहती है, तो इसमें एंजाइमेटिक रिएक्शंस भी होते हैं। Last question for the day, palynology किसे कहते हैं? ठीक है, व्हाट इज पैलिनोलॉजी? इस बात याद रखिएगा, पी ए एल वाई है palynology. Study of internal morphology of pollens की study of anthers, study of external morphology of pollens की स्टडी ऑफ यंग पॉलेंस। तो बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, सभी आंसर सही लग रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इंटरनल मॉर्फोलॉजी कही है, कहीं एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कही है, एंथर्स की बात कर ली, पॉलेंस की बात कर ली। तो इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर आपको पता होना चाहिए, सही आंसर है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी ऑफ पॉलेंस। तो पॉलेंस की स्टडी नहीं है, ठीक है, क्योंकि टर्म क्या है, एंथर्स की स्टडी नहीं है, इंटरनल भी नहीं है, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी की जब स्टडी होती है पॉलेंस को तो स्पेसिफिकली इसको पैलिनोलॉजी कहते हैं। और पॉलन की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी स्टडी होती है, इससे पता चलता है कि जीनस क्या है, स्पीशीज क्या है, किस प्लांट का उसका नेचर क्या है। तो जीनस, स्पीशीज, उसका नेचर पता करने के लिए हम पैलिनोलॉजी टाइप की स्टडी करते हैं। इसमें external morphology of pollen study करते हैं, ना कि पॉलन को, ठीक है। तो उसका स्पेसिफिक पर्पस है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को स्टडी करना। तो फ्रेंड्स हमारे थे आज के क्वेश्चन, हमने कोशिश की है कि आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर करें और एमसीक्यू भी कवर करें। तो अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, हमारे लिए मोटिवेशन बनिए, हमारे वीडियोस को लगातार देखते रहिए, हम डिटेल में पढ़ाएंगे और कोशिश है आपका एमएनएस में अच्छी से तैयारी कराएं। Best of luck for all your examination, thank you very much and best of luck again.